सोना हुआ सस्ता और चांदी के दाम में बम्पर गिरावट।
फेड मीटिंग का बड़ा फैसला, अमेरिका ने चार साल बाद घटाई ब्याज दरें, सोने व चांदी के दामों में आई गिरावट। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव की एक और नई वीडियो में। दोस्तों देखा जाए तो जहां आज सोने के दामों में चार हजार रुपए की गिरावट आई है, वहीं चांदी के दाम भी नौ सौ रुपए से ज्यादा सस्ते हुए हैं। ऐसे में यदि आप शादी विवाह के लिए सोना व चांदी के गहने बनवाने की सोच रहे थे तो आपको बता दें अब आपके लिए रास्ता बिल्कुल क्लियर है। आप सोने व चांदी के गहने बनवा सकते हैं, क्योंकि कल देर शाम अमेरिका की फेड मीटिंग का बड़ा फैसला आया है, जिसके बाद आज सराफा बाजार में सोने व चांदी के दामों में हलचल तेज हो गई है। ऐसे में चलिए जान लेते हैं आज भारतीय सराफा बाजार के अनुसार 18 कैरेट, 22 कैरेट और 24 कैरेट के हिसाब से सोने के ताजा भाव क्या है। साथ ही आपको बताएंगे आज एक किलो चांदी का ताजा भाव क्या है, वह जानेंगे आज एक तोला सोने का ताजा भाव क्या है। लेकिन उससे पहले रोजाना सोने व चांदी के ताजा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना। चलिए पहले जान लेते हैं आज चांदी के क्या भाव हैं। आज एक ग्राम चांदी का भाव सतासी रुपए चालीस पैसे है। आठ ग्राम चांदी का भाव छह सौ निन्यानबे रुपए चौबीस पैसे है। दस ग्राम चांदी का भाव आठ सौ चौहत्तर रुपए है। सौ ग्राम चांदी का भाव आठ हजार सात सौ चालीस रुपए छह पैसे है। वहीं आज एक किलो चांदी का भाव सतासी हजार चार सौ छह रुपए है। दोस्तों आपको बता दें चांदी के दामों में लगातार तेजी देखने को मिल रही थी और चांदी के दाम अठासी हजार रुपए के पार जा चुके थे, लेकिन आज चांदी के दामों में गिरावट आई है और एक किलो चांदी में नौ सौ आठ रुपए चांदी सस्ती हुई है। दोस्तों आपको बता दें आज तो सोना चांदी सस्ता हुआ है, लेकिन आने वाले दिनों में सोने व चांदी के दाम बढ़ने वाले हैं। जी हाँ, हम लगातार आपको पहले से बता रहे थे यदि फेड में ब्याज दरों में कटौती हुई तो उसके बाद सोने व चांदी के दामों में तेजी आएगी, क्योंकि अब सोने व चांदी की मांग बढ़ जाएगी। लोग डॉलर में कम निवेश करेंगे, सोने व चांदी में अधिक निवेश करेंगे, डॉलर में गिरावट देखी जाएगी, जिसके कारण सोने व चांदी की मांग बढ़ जाएगी, तो सोने व चांदी के दाम आगे बढ़ सकते हैं। वहीं आपको बता दें यूएस फेड ने ब्याज दरें जीरो दशमलव पचास प्रतिशत घटाई हैं। यूएस फेड ने चार साल में पहली बार ब्याज दरों में कटौती की है। वहीं देखा जाए तो बारह से ग्यारह सदस्यों ने पक्ष में वोट किया है। तो आपको बता दें जो कल देर रात फैसला आया यूएस अमेरिका का कि उन्होंने अपने देश में ब्याज दरों में जीरो दशमलव पचास प्रतिशत की कटौती की है। इसका असर भारतीय सराफा बाजार व अन्य बाजारों पर भी पड़ेगा, जिसके कारण आपको बता दें आने वाले दिनों में सोने में तेजी आ सकती है, क्योंकि देखा जाए तो लगभग एक सप्ताह पहले अमेरिका में इसी डर से सोने के दाम ऑल टाइम हाई रेट को पार कर गए थे। वहीं जानकार बता रहे हैं इसका असर अब भारत पर भी दिख सकता है और आने वाले दिनों में सोने व चांदी के दामों में तेजी आ सकती है। तो चलिए अब जान लेते हैं आज अट्ठारह कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। दोस्तों देखा जाए तो आज अट्ठारह कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव उनसठ सौ चौंतीस रुपए है और 10 ग्राम सोने का भाव उनसठ हजार तीन सौ चालीस रुपए है। देखा जाए तो लगातार सोने के दामों में तेजी आ रही थी, लेकिन आज सोने के दामों में भी गिरावट आई है। ऐसे में यदि आप भी सोने व चांदी के गहने बनवाना चाहते हैं तो आज आपके लिए शानदार मौका है। चलिए अब जान लेते हैं आज 22 कैरेट के हिसाब से सोने के क्या भाव हैं। दोस्तों देखा जाए तो आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव इकहत्तर सौ पचास रुपए है। आठ ग्राम सोने का भाव सत्तावन हजार दो सौ रुपए है। दस ग्राम सोने का भाव इकहत्तर हजार पाँच सौ रुपए है। सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख पंद्रह हजार रुपए है। आपको बता दें आज सोना खरीदने के लिए अच्छा मौका है, क्योंकि सोने के दामों में आज गिरावट आई है। वहीं कितनी गिरावट आई है ये जानने से पहले चलिए अब जान लेते हैं आज 24 कैरेट यानी शुद्ध सोने के क्या भाव हैं। आज 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव तिहत्तर सौ छब्बीस रुपए है। आठ ग्राम सोने का भाव अट्ठावन हजार छह सौ आठ रुपए है। दस ग्राम सोने का भाव तिहत्तर हजार दो सौ साठ रुपए है। सौ ग्राम सोने का भाव सात लाख बत्तीस हजार छह सौ रुपए है। दोस्तों देखा जाए तो आज सोना सस्ता हुआ है, क्योंकि आज 100 ग्राम में तेईस सौ रुपए और 10 ग्राम में दो सौ तीस रुपए सोने में गिरावट आई है। वहीं आपको बता दें सोने व चांदी के जानकारों का कहना है आगे सोने व चांदी के दामों में भारी बदलाव देखने को मिल सकता है या फिर सोने के दामों में तेजी आ सकती है। चलिए अब जान लेते हैं आज भारत के कुछ प्रमुख शहरों में सोने के ताजा भाव क्या हैं। दोस्तों देखा जाए तो आज चेन्नई में 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ चौसठ रुपए है और 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ अठासी रुपए है। वहीं दिल्ली में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ उन्यासी रुपए है और 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव पचहत्तर सौ तीन रुपए है। बेंगलुरु में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ चौसठ रुपए है और 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ अठासी रुपए है। हैदराबाद में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ चौसठ रुपए है और 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव पचहत्तर सौ तीन रुपए है। लखनऊ में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ उन्यासी रुपए है। वहीं 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव पचहत्तर सौ तीन रुपए है। अहमदाबाद में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ उनहत्तर रुपए है। वहीं 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ तिरानबे रुपए है। जयपुर में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ उन्यासी रुपए है। वहीं 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव पचहत्तर सौ तीन रुपए है। ठाणे में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ चौसठ रुपए है। वहीं 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ अठासी रुपए है। सूरत में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ उनहत्तर रुपए है। वहीं 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ तिरानबे रुपए है। पुणे में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ चौसठ रुपए है और 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ अठासी रुपए है। नागपुर में आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव अड़सठ सौ चौसठ रुपए है। वहीं 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव चौहत्तर सौ अठासी रुपए है। तो दोस्तों, ये थे कुछ प्रमुख शहरों के सोने के ताजा भाव। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि इसमें आपका शहर छूट गया है तो कमेंट बॉक्स में आप अपने शहर का सोने का भाव हमसे पूछ सकते हैं।